हिंदू रास्ट बनाने के लिए लगातार धीरे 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 काम करते रहना और उस रास्टे की तरफ बढ़ते रहना और हिंदू रास्ट बनाने के लिए जो भी बाधाएं आएं जो भी चीज रास्टे में आएं उन सब को लगातार हटाते रहना और लोगों को पता ही ना लगे इसके लिए पूरे मीडिया को कबजे में लेना ये कामें सरकार ने किया और चिस्सा में से आई आपने देखा होगा कि जो मीडिया है उस मीडिया ने सिवाई सरकार का भौप बनने के और दूतरा कोई काम नहीं किया विश्व गुरु तो बादी की चोड़ो के गली ये सारी लड़ाई हम मिलके लड़ी जाएगे अच्छी से अच्छी सिख्षा दे अच्छी से अच्छी ताकि अच्छे नागरिक बन सकें देश में ग्यानी लोग हो सकें और देश तरक्की कर सकें अनपढ़ समाज कभी भी तरक्की नहीं करता है कभी भी एक तरब बीजेपी कहती है कि हमें विश्व गुरु बनाना भारत को लेकिन भारत को विश्व गुरु बनाओगे क्या अनपड रखे क्योंकि सिक्षा के तो बेडागर कर दिया तुमने और सिक्षा नहीं है तो आगे बढ़ने का मतलब भी नहीं है विश्व गुरु तो बाद कि छोड़ो कोई गली महलय के भी गुरु नहीं बन सकता ये सिद्धित्य होने वाली है तो सिक्षा से सरकार का कोई लेने देना नहीं है मैं लगातार गौ गौ जाता रहा हूँ और 2010 से मैं लगातार गौ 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 में घूमा हूँ अब तक तकरीबन 10,000 गाओं मैंने घुमे हैं और लोगों को गाओं गाओं जाके मैंने समझाया घर से सुबह 4 बजे निकल के रोटी बनागे पराटे बनाए हो लेगे हम 4-5 साथी गाड़ी में मेरी में रहते थे और 5-6 गाओं जो भी कवर हो जाते थे हम करते थे इस तरह से मैंने अब तक 10,000 गाओं कर रहे और उसके बाद मैंने जाना कि जो शहरों की बुरी हालत है उससे भी कहीं बत्तर हालत गाओं की है वहाँ तो उनकी कोई सुनने वाला ही नहीं है और गाओं में हालत यह है कि अगर कोई स्कूल है सरकारी सरकारी स्कूल में बच्चे कहीं पे सो हैं कहीं पे डेड़ सो हैं कहीं पे दो सो हैं कहीं पे साड़े छह सो तक भी हैं और मास्टर कितने हैं साड़े छह सो बच्चों पर तीन मास्टर तो कितने लोगों को पढ़ाएगा, कितने बच्चों को पढ़ाएगा, और क्या पढ़ाएगा, जबकि सरकार कहती है, कि 30 बच्चों के ओपर एक मास्टर होना चाहिए, लेकिन आज तक कोई सरकार आई, किसी एक सरकार की बात नहीं कह रहा है, किसी एक का नाम लेने की जरूत यक्ति पढ़ जाएगा, समझदार हो जाएगा, जानकारी हो जाईगी, घ्यान उसे हो जाएगा, तो कभी भी नेताओं की जो बदमाशियाँ चलने ही हैं, यह जो जंता काम नहीं करते, उन्हें बर्दास्त नहीं करेंगे, और उन्हें कुर्सी से उकाड़ के फैक देंगे इसलिए सिक्षा नहीं दी जाती है सिक्षा ना देने का केवल यही एक कारण है इसलिए जितने से जादे से जादे लोग अन पड़ रहे हैं जितने जादे से जादे लोग ना समझ और मूर कर रहे हैं उतना ही इन नेताओं को फाइदा है और इसके साथ साथ एक और काम सरकार कोई भी हो किसी भी पार्टी की वो करती है ये थोड़ा जाद आक्रमक तरीके से कर रही है भारतिय जंता पार्टी की सरकार कि लोगों को आपस में लड़ाओ जितना लोगों को आपस में लड़ाओगे जितना वो आपस में लड़ते रहेंगे जितना वो बठे रहेंगे उतना ही उनकी रोजी रोटी चलती रहेगी उनकी दुकान चलती रहेगी और लोग उनके गलत कामों के खिलाब अवाज नहीं उठाएंगे और यही हो रहा है, अभी एक काम इनों ने किया है, भाजपस सरकार ने क्या, मैं तो इसे सरकार गई मानता हूं, हाला कि अदालत के मादन से आया भी, हमारी एक बहनजी जो है, वो बता भी रही थी आरक्षण के विशे में, जो फैसला सुप्रिम कोट का आया है, वो वही तो कि जो दलिस समाज के लोग या SCST OBC के लोग इस CA NPR और NRC का अंदोलन में धीरे देरे साथ आ रहें तो इनको काटके अलग करो यह अपने आरक्षंड की लड़ाई लड़ते रहें यह उधर बढ़ जाएं और यह दर CA और NPR और NRC के लड़ाई लड़ते रहें यही तो दो पाटने की कोशिश है अन्य तो ऐसे समय में इस पैसले का आने का मतलब क्या था कोई मतलब नहीं था लेकिन मैं यह मानता हूं इन्हों ने बहुत बढ़िया काम किया क्योंकि इन्होंने CA और NPR और NRC करके हम लोगों को और निकाल दिया नहीं तो हम तो बहुत बताते थे लोगों को कोई निकल के नहीं आता था पर अब आप अपने आप आएं इसी तरह से यह जो आरक्षण का काम किया है हम दलिस समाज के लोगों को SCST OBC के लोगों को बारबान निकालने की कोशिश कर रहे थे निकल के तो आ रहे थे लेकिन जितनी बड़ी संक्या में उन्हें आना चाहिए था उतनी बड़ी संक्या में नहीं आ रहे पर अब आएंगे वो अब आएंगे निकल के वो और अब सारे के सारे मिलके अब ये खाड़ के फैंकना ये सारी लड़ाई हम मिलके लड़ी जाएगी अब आएगा मज़ा तो सरकार जो काम करने चाहिए वो नहीं करती पर कभी कभी ऐसे काम अंजाने में हो जाते हैं कभी आप सोचो कि क्या सरकार के पास किसी चीज की कमी है क्या सरकार के पास क्या किसी विद्वान लोगों की कमी है क्या ग्यानी लोगों की कमी है क्या कहीं कोई कमी नहीं है संशातनों की कमी नहीं है पैसे की कमी नहीं है अच्छे अच्छे लोगों की क्वालिफाइड और बिलियंट लोगों की कोई कमी नहीं है पर फिर भी देश की आर्तिक हालत क्यों खराब हो रही है देश में सिक्षा का बेड़ागर क्यों हो रहा है रोजगार क्यों जा रहे हैं गुंडागर्दी क्यों हो रही है और सरकारी इस तर पर गुंडागर्दी क्यों हो रही है मतब वैसे जो हो तो हो लेकिन सरकारी इस तर पर जो गुंडागर्दी हो रही है क्या नहीं लगता कि जान बुझके है और इन सबका कहीं न कहीं आपस में कोई connection है CA का भी, NPR का भी, NRZ का भी, इस आरक्षन का भी और इस जो आपके आने वाला है जो होरा लगातार निजी करन और इसके साथ साथ जैसे नोकरियां जा रही हैं क्या इन सबका आपस में कोई संबंद आपको नजर नहीं आता मुझे तो बहुत सिधा सिधा संबंद नजर में आता है ये सारे के सारे ऐसी समझो जैसे BJP और RSS के संगटन है एक RSS है एक BJP है एक विश्मदू परिसत है एक बजरंगतल है एक ये सैना है और एक वो सैना है ये सारे के सारे इसी तरह से हैं सब कुछ लगते अलग अलग हैं लेकिन हैं सब मिले हुए बिलकुल इखटे हैं क्यों हैं इखटे और क्यों ये सारी के सारी चीजें लगातार सरकार इनको कर रही है क्या बेवज़ कर रही नहीं हर चीज के पीछे कारण बिना कारण के इस सरकार ने एक भी काम नहीं किया है लगातार अपना जो उनका उद्देश्चे है उसी के लिए लगातार काम कर रहे हैं जब 2014 में इतनी बुरी सिती नहीं थी और 2014 में सरकार इतने लंबे चोड़े वादे करकर आई दो करोड प्रतिवर्ष यानि हर साल दो करोड नोक्रियां मानत दस साल में दस करोड नोक्रियां देने का वादा करके आई चलो मानलो कोई पंदरे बीस लाग रुपे जी बात कह रहे थे कि वो ऐसी खाते में आ जाएंगे विदेशों में जो काला देने उसको अगर छोड़ भी दें तो कम से कम नोक्रियों की बात सरकार ने कही किसानों की जो आम दरी है वो दुगनी करने की बात कही सरकार ने महिलाओं की सुरक्चा की बात कही बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा बात कही है इसमार्ट सिटी बनाने की बात कही गंगा की सफाई करने की बात कही पर कोई भी चीज हुई क्या केवल नारे रहें सारे के सारे सब नारे और 164 योजनाए पिछले पांच साल में प्रदान मंत्री ने अपने नाम से मतलब सरकारी नाम से होती हैं अलग बात हैं किसी और के नाम से होती महापुर्शन सेईदों के नाम पे होती हैं तो समझ में आती खुद प्रदान मंत्री ने अपने नाम से कि प्रदान मंत्री ये योजना प्रदान मंत्री वो योजना प्रदान मंत्री ऐसी योजना प्रदान मंत्री वैसी योजना 164 योजना है प्रदान मंत्री ने उनकी घोशना की है लेकिन किसी योजना में भी काम हुआ नहीं तो घोशना क्योंकि क्योंकि लोगों को दिखाना है कि सरकार इतने काम कर रही है महिलाओं के काम किसानों के काम म पिजली के लिए काम सफाई के लिए काम नजाने कित्रे तरह के काम पर कोई भी काम पूरा तो नहीं हुआ तो वो सब समझ में आना चाहिए कि वो सब एक दिखावा था और वाकई में वो सरकार का एक दिखावा था उसकी आण में जो सरकार का असली काम था वो काम था हिंदू रास्ट बनाने के लिए लगातार धीरे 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 काम करते रहना और उस रास्टे की तरफ बढ़ते रहना और हिंदू रास्ट बनाने के लिए जो भी बाधाएं आएं जो भी चीज रास्टे में आएं उन सब को लगातार हटाते रहना और लोगों को पता ही न लगे इसके लिए पूरे मीडिया को कबजे में लेना ये कामें सरकार ने किया और जिस्समें से आई आपने देखा होगा कि जो मीडिया है उस मीडिया ने सिवाई सरकार का भौप बनने के और दूत्रा कोई काम नहीं किया गलत हो सही हो गलत हो सही हो लेकिन उसने हमेशा जन्ता को और विपक्ष को गलट ठेराया और सरकार की जितने भी नीतिया हैं उन सब को सही बताके लगातार ये प्रिचार किया और साथ में प्रिचार किया हिंदु मुस्लिम का और हिंदुस्तान और पाकिस्तान का लगातार ये प्रिचार किया लेकिन उसके पीछे पीछे अपने सारे काम जो हिंदू रास्ट बनाने के हैं वो लगातार सरकार करती रही मतलब सरकार का एक दुसाहस देखिए कि एक सो तीस करोड की आबादी को आप जबरदस्ती अपने हिसाब से चलाएंगे जबरदस्ती जो मन में आएगा आप वो करेंगे और चाहेंगे कि जो लोग हैं यहाँ पर रहने वाले वो या तो हिंदू बनके रहें अन्यता वो गुलाम बनके रहेंगे और उन्हें डिटेंशन केम में डाल दिया जागा यह सरकार की निती है हाँ बिलकुल सरकार यही काम कर लगातार सरकार ने यही काम किया है और इसी के लिए मैंने जैसे पहले आपको बताया है नोट बंदी बहुत सोचा समझा इनका प्लान था लोग नहीं समझ पाए गरीब आदमी जिससे पूछो बढ़िया वो यही कहता था बढ़िया हुआ जी साब नोट बंदी से काला धना जाएगा जिन लोगों के पास बह पैसे को तो निकाल लिया जाए और अपना जो पैसा है काला धन उसको जो सही कर लिया जाए उसको सफेद कर लिया जाए केवल यही मंचा सरकार की रही और हुआ भी यह आपने देखा होगा कि अमिस्साह का चार दिन में केवल चार दिन में साड़े तीन हजार करोड रुप का कॉपरेटिव बेंक का एमदाबाद में गुजरात में ये चेर्मेन हुआ करता था मिसा उस बेंक में पैसे जमा हुआ चार दिन में साड़े तीन हजार करोड और वो पैसा उतना था कि अगर हमारे देश में जितने भी गिंती करने की नोट किनने की मशीने हैं वो सारी मशीने भी लगाई दाएं तो भी चार दिन में उन नोटों की गिंती नहीं हो सकती इतना पैसा और उसका ज़ारा वाइट हो गया एक नमबर में हो गया तो फायदा किसको हुआ तो इसके पीचे रणनी थी क्या थी बहुत सीधी सीधी रणनी थी थी कि जनता के पास पैसा रहना जाए और जो हमारा पैसा है वो पैसा सही तरीके से इस्तमाल हो जाए सफेद हो जाए और साथ में जो इनके जितने भी साती हैं चाए अंबानी हो अडानी हो जितने भी लो आ जाए भाड़ में इतना जो फ्राड है आज की तारिक में बैंक में किसका पैसा है पब्लिक का ही तो पैसा है किसी का कम है किसी का जादे है लेकिन आपने देखा कि जब बैंक में बैंक का दिवाला निकलता है उसी पब्लिक की बुरी हालत होती है जैसे अभी आपने देखा बॉम्बे में PMC Bank PMC Bank में गोटाला हुआ और जिल लोगों का पैसा है वो अपना पैसा नहीं निकल वा पा रहे अब तक 10 लोगों की मात हो चुकी है या रहे ही पैसा है और मैं अपना ही पैसा नहीं निकाल पा रहा हूँ और इसके लिए मैं लगातार भाग रहा हूं लेकिन सरकार ने लिमिट लगा दी नहीं 30,000 से जादे नहीं 40,000 से जादे नहीं वो भी 6 महीने में पहले तो 4000 की के रहे ते फिर 10,000 किया और फिर बढ़ा के वो 40,000 किया 6 महीने में यानि जिस आदमी का करोन रुपिया जमा है उसके बच्चों की फीच जमा नहीं हुई और फीच उसे देनी है और इसी सदमे में वो व्यक्ति मर गया अब पैसे का क्या होगा अपना पैसा नहीं निकाल पा रहा कौन कर रहा है ये सारे सब कुछ ये सरकार अपने आपको बताती है कि भरस्टा चार किसी हालत में बरदास नहीं है तो जब से इस बार दुबारा ये चुनकाई है 354 करोड रुपे का हर दिन बैंकों में घोटाला हो रहा है यानि 354 करोड रुपे पब्लिक का पैसा कहां चला जा रहा है किसी को पता नहीं है